सभी दर्शकों का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में आपके अपने YouTube channel Ayurved station पे। दोस्तों मैं pukhrajsahu Patanjali Mega Store neemuch से। दोस्तों आज के वीडियो में अपन patanjali की divyapharmecy की एक बहुत ही ज़्यादा उपयोगी आयुर्वेदिक औषधि की पूरी जानकारी लेने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में। दोस्तों इस आयुर्वेदिक औषधि का नाम है दिव्य वंग भस्म। दोस्तों आज की वीडियो में इस दिव्य वंग भस्म की अपन पूरी डिटेल लेंगे, यानी कि इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है, इसके अंदर क्या-क्या सामग्री मिलाई गई है, इसको यूज़ करने से किसी को क्या-क्या लाभ यानी कि फ़ायदे हो सकते हैं, इसकी सही खुराक क्या है, यानी कि किस उम्र के व्यक्ति को इसे कितनी मात्रा में खाना चाहिए, और दोस्तों साथ ही अंत में यह बताऊंगा कि इसको यूज़ करने से किसी को क्या साइड इफ़ेक्ट्स यानी कि नुकसान हो सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपन बात करें इस दिव्य वंग भस्म के, के अंदर क्या-क्या मिलाया गया है, यानी कि इसके अंदर क्या-क्या सामग्री है। दोस्तों Ayurved के अनुसार इस दिव्य वंग भस्म में एक तो बंग है, दूसरा इसके अंदर पीपल और तीसरा एलोवेरा है। तो ये पूरी तरीके से एक आयुर्वेदिक औषधि है। दोस्तों अब बात आती है इसको यूज़ करने से किसी व्यक्ति को क्या-क्या मुख्य लाभ यानी कि बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो दोस्तों जो इसके अंदर एलोवेरा और पीपल है वो जो मुख्य फ़ायदे देते हैं वो इस प्रकार से है, अगर किसी को कहीं चोट लग जाती है और चोट लगने के बाद अगर सूजन आ जाती है तो सूजन को कम करने में दोस्तों ये जो वंग भस्म ये काम आती है। साथ ही दोस्तों ये जो वंग भस्म है ये यौन इच्छा को बेहतर करने का भी काम करती है। दोस्तों ये तो इसके दो इंग्रेडिएंट्स के बेनिफिट हो गए। अब तीसरा दोस्तों इसके अंदर जो बंग है उसका जो मेन बेनिफिट है वो पुरुषों के औजार को उत्तेजित करने में बहुत ही अच्छा काम करता है, यानी अगर किसी को Erectile Dysfunction की समस्या है तो दोस्तों उसमें ये बेनिफिट देता है। साथ ही दोस्तों ये जो इंग्रेडिएंट्स है ये पीरियड्स में अगर किसी महिला को ओवर ब्लीडिंग हो रही है तो दोस्तों उसमें भी ये patanjali की वंग भस्म को जो patanjali के वैद्य है वो पेशेंट्स को देने का काम करते हैं, यानी कि उसमें भी ये बेनिफिट देती है। अब दोस्तों बात आती है इसकी खुराक क्या है, यानी कि कितनी मात्रा में कोई व्यक्ति इसे यूज़ में ले सकता है। तो ये अलग-अलग उम्र वालों के लिए अलग-अलग इसकी एक आइडियल क्वांटिटी होती है। अगर पहले अपन बात करें जो वयस्क है, जो ज़्यादा उम्र के हैं, वो इसकी अधिकतम जो खुराक है वो ढाई सौ एम जी एक बार में ले सकते हैं, यानी कि जो ढाई सौ एम जी की खुराक है वो सुबह शाम दिन में दो बार इसकी ले सकते हैं, एक समय में ढाई सौ एम जी। और जो किशोरावस्था के हैं, यानी कि जिनकी उम्र तेरह से लेकर अठारह वर्ष की है, वो इसकी अधिकतम एक बार में साठ एम जी ले सकते हैं, साठ एम जी सुबह और साठ एम जी शाम को। अगर दिन में दो बार लेते हैं तो उनको जो बेनिफिट्स है वो पूरे तरीके से मिल जाते हैं। अब दोस्तों इसको सिंगल लेना होता है या किसी के साथ आपको मिक्स करके लेना होता है, इसका जो डिसीजन है वो आपको एक बार जो वैद्य बैठते हैं उनसे कंसल्ट करके लेना होता है, यानी कि आपकी जो डिजीज़ है उसके अकॉर्डिंग इसमें दूसरी भी मेडिसिन मिक्स की जाती है। अब दोस्तों अंत में बात आती है इसको यूज़ करने से किसी को साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसान क्या होंगे। तो दोस्तों अभी तक जो Ayurved की चिकित्सा है उसमें वंग भस्म का किसी को कोई साइड इफेक्ट्स या नुकसान नहीं बताया गया है, लेकिन फिर भी जब आप इसको यूज़ करें तो एक बार patanjali store पर जाकर के जो वैद्य बैठते हैं patanjali के, उनसे कंसल्टेंसी अवश्य कर लेवें ताकि आपको किसी प्रकार के नुकसान की संभावना नहीं रहे। दोस्तों अंत में इसकी बात करें एमआरपी और क्वांटिटी की, तो आप देखेंगे जो दिव्य भस्म, दिव्य वंग भस्म आ रही पतंजलि की, वो पाँच ग्राम की पैकिंग में और एमआरपी इसकी मात्र थर्टी फाइव यानी कि पैंतीस रुपये है। लेकिन दोस्तों आपने देख लिया होगा इसके कितने ज़बरदस्त बेनिफिट है, कोई इसका उपयोग करता है जो वैद्य के सलाह के अनुसार। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपने दिव्य वंग भस्म की जानकारी ली। जानकारी आपको कैसे लगी या मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक इसको शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी इसका लाभ मिले। ओम।